आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, question है the cross product of two vectors gives null vector when the vector encloses an angle two. यहाँ पर हमें कहा है जैसे ये कोई दो वेक्टर है, ए वेक्टर और बी वेक्टर, और इन दोनों का क्या है क्रॉस प्रोडक्ट है, उस, उसकी वैल्यू है null vector. मतलब A vector cross B vector ये है null vector, मतलब जीरो। अब A vector cross B vector क्या होता है, ए मतलब magnitude of A into magnitude of B into sine theta और एन कैप। एन कैप क्या है, जो डायरेक्शन होगी ए क्रॉस बी की, इक्वल्स टू है जीरो वेक्टर। यहाँ पर क्या है, ए और बी इनके लिए तो नहीं कहा कि ये दोनों जीरो होंगे, क्योंकि ये तो कोई नॉन जीरो वेक्टर्स है, मतलब इनके लिए कुछ भी नहीं कहा कि ये जीरो है या नहीं है। तो यहाँ पर अगर साइन थीटा जीरो हो जाए तो फिर ये क्या है, ये पूरा प्रोडक्ट हो जाएगा जीरो। अब साइन थीटा इक्वल्स टू कब जीरो होगा, जब थीटा इक्वल्स टू या तो जीरो डिग्री हो या फिर 180 डिग्री हो, तभी क्या होगा, ए क्रॉस बी इस ये जीरो वेक्टर देगा। तो फिर ए और बी वेक्टर के बीच में अगर एंगल हो जीरो डिग्री या फिर 180 डिग्री या फिर इसी के मल्टीपल के अंदर, तो फिर ए क्रॉस बी की वैल्यू आएगी जीरो। यहाँ पर है ऑप्शन टू, जीरो डिग्री तो है नहीं यहाँ पर, पर ऑप्शन टू है जो कि 180 डिग्री है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन टू, मतलब 180 डिग्री। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।